नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Swarmayi Times में। दिन भर की बड़ी और अहम खबरों के साथ मैं हूं दर्शिता अरोरा। सबसे पहले एक नजर आज की हेडलाइंस पर। हिरासत में लिए गए गहलोत, थरूर और पायलट। वनवासी महिलाओं को सिंगापुर में मिलेगा अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार, सीएम बघेल ने दी बधाई। राष्ट्रपति के लिए वोटों की गिनती जारी, शाम पाँच बजे तक आ सकता है परिणाम। कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी नेशनल हेराल्ड धनशोधन मामले में पूछताछ के लिए यहां स्थित ईडी के कार्यालय पहुंच गई है, जहां उनसे एक असिस्टेंट डायरेक्टर रैंक का अफसर पूछताछ कर रहा है। सोनिया गांधी जेड प्लस सुरक्षा घेरे के बीच दोपहर के समय मध्यम दिल्ली में एपीजे अब्दुल कलाम रोड पर विद्युत लेन में स्थित संघीय जांच एजेंसी के मुख्यालय पहुंची। हाल ही में कोरोना वायरस से संक्रमित हुई सोनिया गांधी ने मास्क पहन रखा था। उनके बेटे राहुल गांधी व बेटी प्रियंका भी उनके साथ थी। वहीं दूसरी तरफ सोनिया गांधी से ईडी की पूछताछ के खिलाफ कांग्रेस का विरोध प्रदर्शन जारी है। पार्टी के वरिष्ठ नेता शशि थरूर, सीएम अशोक गहलोत, सचिन पायलट सहित कई कांग्रेसी कार्यकर्ताओं ने दिल्ली पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। वहीं सीएम गहलोत ने कहा कि सोनिया गांधी की उम्र सत्तर वर्ष से अधिक है, ईडी से उन्हें घर आकर पूछताछ करनी चाहिए थी। इस वक्त में ईडी का जो गलत इस्तेमाल हो रहा है, ये जग जाहिर है, कोई नई बात नहीं है। छत्तीसगढ़ को लघु वनोपज प्रोसेसिंग के क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर महत्वपूर्ण उपलब्धि हुई है। इसके तहत छत्तीसगढ़ को संधारणी विकास, गरीबी उन्मूलन और महिला सशक्तिकरण के लिए अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार मिलेगा। इस पुरस्कार को ग्रहण करने माना विमानतल रायपुर से दल रवाना हो चुका है। सिंगापुर में आगामी 22 और 23 जुलाई को आयोजित ईएसजी ग्रीड पुरस्कार समारोह में छत्तीसगढ़ राज्य लघु वनोपज संघ सहित जगदलपुर और कोरबा के दो महिला स्व सहायता समूह को पुरस्कार मिलेगा। छत्तीसगढ़ राज्य बनने के उपरांत संभवतः ये पहला अवसर है जब महिला स्व सहायता समूह के सदस्य एक अंतर्राष्ट्रीय प्रतिष्ठित पुरस्कार प्राप्त करने के लिए विदेश यात्रा पर जा रहे हैं। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल की पहल पर वन मंत्री मोहम्मद अकबर ने नेतृत्व में छत्तीसगढ़ राज्य लघु वनोपज संघ के वन धन विकास केंद्रों में लघु वनोपज के प्रसंस्करण कार्य में लगी महिला सदस्यों के समर्पित कार्य प्रणाली का परिणाम है कि इस अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए उनकी पहचान हुई है। छत्तीसगढ़ की इस महत्वपूर्ण उपलब्धि के लिए मुख्यमंत्री बघेल और वन मंत्री अकबर ने राज्य लघु वनोपज संघ सहित वन धन केंद्रों के समूह को बधाई और शुभकामनाएं दी हैं। द्रौपदी मुर्मू या यशवंत सिन्हा में से देश का अगला राष्ट्रपति कौन होगा, इसका फैसला आज शाम को हो जाएगा। संसद भवन में राष्ट्रपति चुनाव के लिए वोटों की गिनती सुबह 11 बजे से शुरू हो चुकी है। राष्ट्रपति चुनाव में सत्तारूढ़ एनडीए की तरफ से द्रौपदी मुर्मू उम्मीदवार है, तो वहीं विपक्ष की ओर से साझा उम्मीदवार यशवंत सिन्हा को मैदान पर उतारा गया था। सूत्रों के मुताबिक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज शाम करीब चार बजे चुनाव परिणाम घोषित होने के बाद द्रौपदी मुर्मू से मिलने जाएंगे। द्रौपदी मुर्मू की जीत तय मानी जा रही है। यही कारण है कि द्रौपदी मुर्मू के निवास पर भी तैयारियां शुरू हो चुकी है। देश प्रदेश की सभी बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और लेटेस्ट खबरों के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।